प्रिय मित्रों, अधिमास या मलमास में गुरु का तेज कम हो जाता है, जिसके कारण अधिमास या मलमास के दौरान शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। अधिमास को मलमास या खरमास भी कहा जाता है। जब भी सूर्य गुरु की राशि धनु या मीन में प्रवेश करते हैं तो अधिमास लगता है, जो हर तीन साल पर आता है। इस वर्ष 18 सितंबर से यह शुरू हो रहा है, जो 16 अक्टूबर तक रहेगा। एक कथा के अनुसार खरमास को जब देव और मानवों के द्वारा निंदा की गई, तब खरमास इस निंदा से अपमानित होकर भगवान विष्णु के पास पहुंचा और अपनी व्यथा सुनाई, अपना कष्ट भगवान विष्णु को खरमास सुनाया। तब उन्होंने खरमास को स्वीकार करके उसे वरदान दिया कि मेरे सभी दिव्य गुण तुम्हारे अंदर समाविष्ट हो जाएंगे और तुम्हारा नाम पुरुषोत्तम मास के नाम से जाना जाएगा, और तभी से इस मास का नाम पुरुषोत्तम हो गया। मान्यता है कि अगर कोई व्यक्ति श्रद्धा के साथ इस मास में अच्छे कार्य करता है तो उसे कई गुना पुण्य फल की प्राप्ति होती है। धर्म ग्रंथों के अनुसार यह मास भगवान की पूजा करने का सर्वोत्तम समय होता है। इस माह में पूजा करने का दस गुना फल अन्य महीनों के तुलना में ज़्यादा मिलता है। इसलिए लोग इस माह में उपवास, पूजा पाठ, जप आदि करते रहते हैं। किसी भी प्रकार की साधना इस समय करने से बहुत जल्दी पूरी हो जाती है। इस मास की इस मास की एकादशी का उपवास भी बहुत उत्तम माना गया है। इस माह में संध्या के समय तुलसी का पूजन करें और ओम वासुदेवाय नमः का जाप करें और सूर्य देव को जल अर्पण करें। सामर्थ्य के अनुसार गरीबों की मदद करें, गाय को हरा चारा और पक्षियों को दाना दे, सादा भोजन करें। वैदिक ज्योतिष शास्त्र में गुरु यानी बृहस्पति को सभी शुभ कार्यों का प्रतिनिधि ग्रह माना जाता है और जब गुरु की राशि धनु और मीन में सूर्य प्रवेश करता है तो उसके तेज के कारण गुरु की आभा निस्तेज यानी कि कमजोर हो जाती है।
जिस वजह से उसका प्रभाव यानी बल कम हो जाता है। इसलिए गुरु का बल कम होने की वजह से इस माह में कोई मांगलिक कार्य संपन्न नहीं किया, किए जाते हैं, जैसे बच्चों का मुंडन संस्कार, घर का निर्माण, गाड़ी खरीदने जैसे शुभ कार्य इस माह में नहीं करना चाहिए। तो जय हरि विष्णु।